तो इस पहले वीडियो के अंदर हम सभी जिंजिस के बात करेंगे जो आपको वीवो वी 29E के ऊपर एंडुवेट 14 अपडेट के बाद या पर देखने को मिलता है ठीक है तो मैं सबस्क्राइब देखता गया चलो मैं वीडियो को स्टार्ट करें तो सबसे बहुत मैं बेसिक से बताये हो ठीक है Android 14 अपडेट को मेन हाईलाइट चेंज आपको देखने को मिलेगा control center को लेकर control center इस बार टोटल ही चेंज हो जो डिजाइन के मामले में looking के मामल में सब कुछ के मामले में याप च्रोड सेंटर यह पर चेंज हो चुक है इवैन एंपर चोड़ सेंटर के अंदर को छोटे-चोड़े चेंजिस भी हो है ओ मैं आपको दिखाता हूं जैसे कि यह पर जो एडिट का आइकन होता है उसको यह आपर रोनों ने ऊपर को ऐसे सुच कर दिया तो एडिट आइ चीज दिखाता हूं simply control center के अंदर एक live caption का option और ने add किया है उसको enable करने के लिए सेटिंग में जाना सरीच करना live caption तो यह वाला option आपको दिख जाए तो इस option के अपर यहां पर यहां ने add language का option दिया तो यहांसे आप चाहे तो कुछ multiple language यहां पर add कर सेक्तों और बाकी नीचे जितने भी option रहेंगे उनको भी आपर on कर देना ठीक है इतना सब कुछ करने के बा बात चीद हो रहा है उसका ऐसे caption आपको ऐसे देखने को मिल जाएगा तो एक useful function आप इसको ट्राइक कर सकतो ठीक है उसके अलबा कंट्रोल सेंटर के दर कुछ glitches भी आपको देखने को मिल जाए कि अपर अगर आप हॉस्पाट एनेवल करते हो तो आपको चाइनिस चाहित आपको डिक जाए पर कभी कभी आपको एक्जांपेल दिखाता हूं कि अगरा पर आप जैसे कि अगर्वर्टीकरली फोन को देखे तो नूट्रिकेकर प्रॉपर दिख रहे बट जैसे अम हम यह पर हॉरीज़न ली जाते तो आपर नोटिविकेशन फोड़ा प्रॉ कर दिया तो जो कुछ आपको ऐसा एनिमेटेद देखने को मिल जाएगा और आपको जो है काफी सारे अप्लिकेशन के नूटिफिकेशन भी दिखने को मिल जाते लिए कि अपसने अच्छार मेसेंजर बगड़ा एन अधरस एप्लिकेशन के तो अब यह पर मैं आपको एक और जिखा द ему जो यह पर कर कच दर् Supreme sphere पर आप सिम्पिली लॉक्स्किन नहीं बड़र चले आना अदिया बड़क़ स्टिंग को उप्शेशन देखने को मिल जाएगा कश्टम लॉक्स्टिन का तो उसके अनदर आप जैसे ही जाते हो परने आपको पूरा कश्टमिशन का ओप् चाहएब को हमदुस जो चैंड मैं कर सकता यहा फंक्षाइर फंक्ष्ै आपको आपको इसके लॉपं स्के युस्पूल चीजों के अब ने कर सकते ना में आप आपको एक छोटा चेंज दिखाता हूं बेसिकली आपको एल्बम के अंदर जाना इसके लिए एन एल्बम के अंदर एक निया उप्शन एड हुए आपकर इमेज कंप्रेशर का ठीक है तो इसका यूज कर सकतो लाइक आगर आपके पास कोई फॉटो है जिसका इमेज का जो साइज होगा कम हो जाएगा बट कॉलिटी आपको दिखा दिया मैंने अपर बहुत यूसफुल फंक्शन है ट्राइ कर सकतो कुछ कुछ नहीं काम आ जाता है अभी में एक और बिग चेंज दिखाता हूं जो है आप स्लाइट श्यार एफ स्मॉल विंडो को लेके इस बार स्मॉल विंडो के अंदर आप काफी सरे अप्लिकेशन को एड कर सकतो ठीक है और उसका यह पर यूस कर सकतो बट इतना ही नहीं अभी में एक सिंपल साथ चेंज दिखाता हूं स्मॉल विंडो लिटेट आपको सिंपल सेटिंग में जाने सर्च करने स्मार्ट जाएगा यहां पर जितने भी ओप्षण रहेंगे इसको आप यह से ना एनेबल कर देना जैसे कि आप जो शो रिसेंट एप्स को उप्षण से इनस इसे अप यह अप्षण को आन कर देना इतना करने के बाद में आपको दिखा तो यह उप्षण कैसे काम करें बेसिकली मैं चीज़ आपको यह पर देखने को मिल जाते हैं वह बड़ल एक और चीज़ है यह आपने इनों ने बैग्डाउंड प्ले का भी ओप्शन एड़ कर दो कर दिया है यह पर नया अड़ कर दिया यह पर इंपोर इंपोर्टेंट चेंज आपको दिखाता हूं अगर आपको जो है कोई भी फॉटो बगड़ा ऐसे मैसेज वाले अप्लिकेशन के अंदर ड्राग और ड्रॉप करना मतलब तो एचीज़ आप यह पत्तर आप्थर भी आपर कर सकते हैं मैसेज अप्लिकेशन के थुरू तो उसको इसे ड्राग और भी आपर कर सकते हैं उसके यह इसेज़ देखने को मिल जाते सफेब एक स्मॉल उंडू के अंदर है जो समय प्भी है बहुत यूश्फूल फंक्षन है आपको कुछ और छोटे-छोटे चें का हेल्थ है वह आपर चेक कर सकतो इवें नेक्स देखने को मिलेगा बैटरी यूजस को लेकर उसका जो ग्राफ है वो थोड़ा सा चेंज हुए आपर जैसे की देख सकतो डिजाइन के मामने में इस बाद थोड़ा अलग सा ही काम हुए फ़ाइफ फॉर्टिन के अंदर नेक् बैटरी को लेकर काफी सरे इस बार चेंज हुए आपको यूज करके मजा आएगा नेक्स चेंज की बात करतो जो आपको देखने को मिलेगा भाई आपर वॉल्यूम एजस्मेंट एप्लिकेशन को लेकर आप सिंपली सेटिंग में जाना है नों आपको एक ऑप्शन देखने आप कोई third party music application के उपर गाना सुन रहे तो सेम काम वहां पर भी कर देगा लाइक उस music application के लिए एक वॉल्यूम का बार क्रेट कर देगा जिससे आप से उसी music player का वॉल्यूम यह पर कंट्रोल कर पाऊ देखो चोड़ा सा चेंज है इसको भी ट्राय करना आपको यूज करके म सब्सक्राइब करना आपको यूज करना है तो मैं आपको दिखाता हूं तुम्हें आपको कैसा optimization हुआ यहापर में दिखाता हूं सब्सक्राइब के लिए कोई एक लाइल वालपेपर मेरे फोन को पर एट किया अभी मैं जाओंगा युआ कलर वाले सेक्शन के अंदर बट सब्सक्राइब करता हूं तो यहापर मेरे को यूआ कलर का फंक्शन देखने को में जैसे यहापर में जाता हूं तो सिंपिल अभी में क्या करूंगा अप्लाइट वालपेपर को यह से में जैस्ट यहापर चूस कर दूंगा तो इतना करने का अभी optimization देखना पहले live वालप अच्छा से काम नहीं करता था अब भी भाई Android 14 अब्रेट के बहुत बढ़िया काम करें तो मेरा recommendation रहेगा अगर आपको Android 14 मिल चुक है तो color and style option के अंदर जाके UI color option को जरू try करना बाकी कुछ-कुछ basic question थे आपके मैं आपको बतायता हूं कि जो डाइलर है वो चेंज हुआ ह आपके नहीं नहीं बाई कोई डाइलर वगड़ा चेंज नहीं को ओल डाइलर ही आपर देखने को मिल जाते को गूगल डाइलर वगड़ इन्होंने आपर एड नहीं किया Android 14 अपडेट के बात इवन यहां पर गेमिंग मूट के अंदर भी कोई चेंज आपको देखने को नह मिल रहे तो चले और और कुछ बुड़ो गंदा कहने का ने वीडियो कताम गुरेते पसंतों लाइक से चैनल पर नेस्क्राइब करें से तो मिलता हो नेक्स पुरो